Welcome to my channel Warda's food court. आज हम बनाने जा रहे हैं मैंगो कस्टर्ड और ये इसमें हम मैंगो भी डालेंगे, जेली भी डालेंगे और केक के साथ बनाएँगे। और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। तो ये हमने मैंगो कस्टर्ड ले लिया है, जेली है हमारे पास रेड और येलो और ये 700 हंड्रेड एम एल मिल्क है और हाफ़ कप शुगर है, एक आम है जिसको हमने चॉप्ड कट कर लिया है। ये दो हमारे केक के पैकेट हैं। आप कितने कोई भी केक डाल सकते हैं इसमें, कप केक भी डाल सकते हैं और कोई भी। ये दो दो टेबल स्पून हमने कस्टर्ड पाउडर डाला है इसमें। ये कस्टर्ड पतला ही बनता है। ये ठंडे दूध में घोल लिया है मैंने। इसको कस्टर्ड को गाढ़ा नहीं बनाना है। गाढ़ा बनाएँगे तो हम इसमें जब जेली आम और वो डालते हैं केक तो ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है। तो इसको सेवन हंड्रेड एम एल में दूध में सिर्फ दो टेबल स्पून ही कस्टर्ड डालें और डालकर ये ठंडे दूध में ही मैंने घोल लिया है। ये इसमें मिक्स हो गया है मेरा। और उसके बाद मैं फ्लेम ऑन करूँगी। मीडियम फ्लेम पे पाँच मिनट पकाऊँगी और इसको बॉयल होने दूँगी। जब इसमें एक बॉयल आएगा, ये हमारा देखें ये अब उबलने लगा है, ये बॉयल आ गया है इसमें। ये अब इसमें हम शक्कर डाल देंगे। शक्कर आप अपनी मर्ज़ी से ज़्यादा कम कर सकते हैं। ये हमने शक्कर डाल दी है हाफ कप। शक्कर डालने के बाद पचास साठ एम एल पचास साठ ग्राम होगी ये कस शुगर। अब जब शुगर हमारे इतना पकाएँगे हम कि शुगर इसमें डिज़ोल्व हो जाए, तो अच्छी तरह से हमारी शुगर डिज़ोल्व होनी चाहिए और इसमें एक बॉयल आ जाना चाहिए। ये हमारी शुगर डिज़ोल्व हो गई है बिल्कुल ही और ये बॉयल आ रहा है इसमें। तो अब हम इसकी फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको ठंडा करके फ्रिज में रख देंगे। रूम टेम्परेचर पर आ जाएगा तो फ्रिज में रख देंगे। इधर हमने ये जेली ले लिया, हाफ़ पैकेट लिया है और हाँ जेली के अंदर एक पैकेट निकलता है, उसको भी हमने हाफ़ इसमें डाला है। तो हम अलग अलग जेली बनाएंगे। जेली भी ज़्यादा नहीं पकाते हैं। जब एक बॉयल आने लगे तो जेली को फ़ौरन हम फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको भी रूम टेम्परेचर पर आने पर हम फ्रिज में रख देंगे। इसी तरह से हम दूसरी जेली भी बनाएंगे। पानी जेली में ज़्यादा नहीं डलता है, इसमें मैंने बहुत कम पानी डाला है, हाफ़ कप से भी कम पानी डाला है और ये गाढ़ी ही बनेगी। अगर पतली हो गई तो जमती नहीं है। केक के मैंने इस तरीके से पीसेस कर लिए हैं और ये आम है, ये जेली है हमारी दोनों। और जेली को जिस बर्तन में जमाया था मैंने उसी में कट कर लिया है और उसी में कट करके उसके ऊपर प्लेट रखी, उल्टा किया तो वो जेली आसानी से निकल आई। इस तरीके से ये हमारा कस्टर्ड तैयार है। पहले हम कस्टर्ड डालेंगे। कोई भी पॉट ले लीजिए आप, उसमें आप कस्टर्ड डालिए। कस्टर्ड डालने के बाद इसमें केक के पीसेस रखेंगे और ये केक के पीस सारे रख देंगे हम। हमें लॉकडाउन में प्लेन केक नहीं मिले हैं, प्लेन केक के साथ तो बहुत अच्छा बनता है ये। जो भी मिले हमने वही लिए हैं। आप भी किसी भी केक के साथ बना सकते हैं। तो हमने सारे इसके पीसेस रख दिए हैं केक के।
और इसके ऊपर हम अब जेली डालेंगे। ये हमने पीसेस रख दिए हैं। और ये बहुत टेस्टी लगता है खाने में। लेकिन इसको चिल्ड करके ही सर्व करना चाहिए। ये अब हमने जेली डाल दी है, आम डाले हैं पहले हमने। तो ये सब आम डाल दिए हैं। फिर जेली डालेंगे थोड़ा। अलग अलग करके डालेंगे दूर दूर इसमें रेड अलग और येलो अलग ताकि हमारी जेली दिखाई देती रहे कि किस रंग की जेली और ये हमने जेली डाल दी है। केक के पीस को अब हम स्पून लेके उससे ज़रा प्रेस कर देंगे ताकि ये पूरे डिप हो जाएँ कस्टर्ड में। और डिप होने के बाद ये फिर बहुत अच्छे लगेंगे। सारे कस्टर्ड इसको, पीस इसको हम इसमें कस्टर्ड में डिप कर देंगे स्पून की मदद से। अब जो बाकी की जेली है हम इसे पूरा कवर कर देंगे जेली से। ये हमने सब जेली डाल दी है। अब आप एक घंटे के लिए इसको फ्रीज में रख दें कवर करके, और ये ठंडा हो जाएगा। इसको ठंडा ठंडा सर्व करें, इसको बनाएं, खाएं और मुझे दुआ में याद रखें। मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।